हेलो एवरीवन, इसमें हम assembly language को सिखाएंगे। सो, इसमें x86-64 assembly होगी। तो ये intel मैनुअल है, ये आप इंटरनेट से डाउनलोड कर सकते हैं। इंटरनेट intel डेवलपर मैनुअल ये खुद प्रोवाइड करता है intel फ्री में। आप अगर को, आपको अगर कोई चीज़ टॉपिक समझ में नहीं आ रहा है, डीप में समझना हो तो आप वहाँ से कर सकते हैं। ओके, स्टार्ट करते हैं। सीपीयू रजिस्टर्स ये वेरिएबल्स की तरह होते हैं जिनको प्रोसेसर यूज़ करता है वेरिएबल की तरह। ओके, तो ये कई वेरिएंट में आते हैं, जैसे कि quad word sixty four bit variant जो होता है, तो वो जैसे कि हम एक्यूमुलेटर रजिस्टर को देख रहे हैं तो आर ए एक्स है, यानी कि सिक्सटी फोर बिट है, इसमें इसका प्रीफिक्स जो है आर है और सफिक्स एक्स है। और E X thirty two bit में होगा, ई एक्सटेंडेड। ए एक्स इसके दो पार्ट होते हैं, ए एक्स, ए एच और ए एल हम यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ये इसकी विड्थ जो है, लेंथ जो है सिक्सटी सिक्सटीन बिट होगी। और एक फिर एट बिट में आ जाता है बाइट में ए एल में, और ये जो है programming में यूज़ होते हैं। और इस कई सारे जनरल पर्पस रजिस्टर भी होते हैं जो अर्थमेटिक और लॉजिक ऑपरेशन में यूज़ होते हैं, R X, R B X, R C X, R D A इस टाइप के। और इनकी मीनिंग है एक्यूमुलेटर जो होता है वो अर्थमेटिक ऑपरेशन के लिए यूज़ होता है, सिस्टम कॉल्स जो जो रिटर्न वैल्यूज़ के लिए में यूज़ करता है प्रोसेसर इसको। काउंटर, आप जो भी लूप लगाते हैं वो काउंटर में आता है, तो आर सी एक्स में ही असाइन होता है वो। और डेटा, इसमें आई ओ ऑपरेशन या फिर कोई वैल्यू रिटर्न करनी हो किसी फंक्शन को और वो वैल्यू बहुत बड़ी हो तो वो एक्यूमुलेटर के साथ यूज कर लेता है। बेस रजिस्टर, ये बेसिकली मैंने मैथ programming में यूज़ किया है, इसका कोई ऐसा कोई खास यूज नहीं है, जनरल ही है। स्टैक, ये इनबिल्ट स्टैक मेमोरी होती है, प्रोसेसर रैम में बनाता है फंक्शन कॉल को इम्प्लीमेंट करने के लिए, तो ये उसको बताता है कि उसका टॉप टॉप कहाँ है। बेस बेस में बताता है कि स्टैक हमारा कहाँ से स्टार्ट हुआ है। सोर्स और डेस्टिनेशन ये बताते हैं कि सोर्स और डेस्टिनेशन क्या होता है बेसिकली। और फिर हमारे पास होता है एक्सटेंडेड, मतलब एक्स्ट्रा होते हैं आर एटीन से आर फिफ्टीन तक, ये जनरल पर्पज़ होते हैं, इनको आप कहीं भी यूज़ कर सकते हैं, किसी भी जगह यूज़ कर सकते हैं, मैथमेटिकल ऑपरेशन में भी यूज़ कर सकते हैं, तो ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है, इन, इनकी कोई ऐसी मतलब स्पेशलाइजेशन नहीं है। बट हाँ, लूप के बारे में बताना चाहूँगा कि लूप की वैल्यू ज़ीरो पे आके आएगी तब लूप खत्म हो जाएगा। आप कुछ भी देते हैं, दो से तीन पर ख़त्म करते हैं, वो स्टार्ट वो एंड ज़ीरो पे ही होता है। ओके, सो अब आगे आर आई पी और ई आर फ्लैग्स। तो आर आई पी जो होता है इंस्ट्रक्शन पॉइंटर होता है, वो बताता है कि कौन सा इंस्ट्रक्शन अब एग्जीक्यूट करेगा प्रोसेसर। और ई फ्लैग्स इसमें इसमें इसके अलग अलग बिट अलग अलग मीनिंग के लिए होते हैं, उसके ज़ीरो और वन से पता करता है प्रोसेसर कि स्टेट क्या है। जैसे कि निगेटिव वाली बिट अगर वन है तो इसका मतलब वैल्यू जो है निगेटिव आई है, ओवरफ्लो वाली की वन है तो मतलब ओवरफ्लो हुई है। तो ये, ये हम प्रोग्रामर के हाथ में नहीं होते, प्रोग्रामर यूज नहीं करता इनको, मतलब कर ही नहीं सकता, ये सी पी यू ही करता है। ओके, फिर सेगमेंट्स आते हैं, C S code segment register होते हैं, ये छो, बहुत छोटे होते हैं, आई थिंक एट बिट के, एट बाइट के होते, एट बिट के होते हैं। कोड सेगमेंट ही बताता है कि हमारा कोड कहाँ है, मतलब इंस्ट्रक्शंस, डेटा, स्टैक, ये सब इसी तरीके होते हैं। और एक्स्ट्रा एक्स एम रजिस्टर भी होते हैं, बहुत सारे होते हैं। अब ऑप कोड के बारे में बात करते हैं। सो बेसिकली ऑप कोड जो होते हैं, ये देखो intel intel का मैनुअल है, डेवलपर मैनुअल, इसमें सारे के सारे जितने भी ये ऑप कोड आज तक इन्होंने दिए हैं सब दे रखे हैं, आप चेक कर सकते हैं। तो बेसिकली मैं बता रहा हूँ, जैसे कि मूव इंस्ट्रक्शन है, तो अगर हम क्वाड वर्ड के लिए यानी कि सिक्सटी फोर बिट के लिए यूज़ कर रहे हैं तो हमें एंड उसके सफिक्स में क्यू लगा देते हैं। लॉन्ग थर्टी टू बिट के लिए एल लगा देते हैं। मूव अगर सिक्सटीन बिट के लिए करते हैं तो इस तरीके से। लेकिन हाँ, अगर हम इन्हें इनके साथ इनके रजिस्टर को यूज़ करना है, जैसे कि बेसिकली इसमें क्या होता है, अगर हमको सिक्सटी फोर बिट का रजिस्टर यूज़ करना है तो हमको मूव क्यू लगाना पड़ेगा, हम ऐसे अलग अलग नहीं कर सकते और अदरवाइज़ कंपेटेबल नहीं हो पाएगा। ओके, तो यहाँ पर हमारे पास कॉलिंग फंक्शन कॉल के लिए है, जैसे कि कौन कौन से रजिस्टर किसको असाइन होंगे। तो ये कॉली वाले हैं तो ये वे हैं जिसको कॉल किया जा रहा है, और कॉलर जो है वो वे वाले हैं जो कॉल करने वाला फंक्शन करता है। और ये सिंपल हमारा आ, ये हमारा ई elf का आर्किटेक्चर है या फिर डिज़ाइन है, इसमें डॉट डेटा सेगमेंट अलग होता है, बी एस एस यानी कि अनइनिशियलाइज डेटा, और टेक्स्ट यानी कि कोड सेगमेंट जहाँ हमारे इंस्ट्रक्शन होते हैं। तो ये पोजिक्स स्टैंडर्ड का है, यानी कि इसमें Linux विनक्स इस टाइप के जो जितने भी ऑपरेटिंग सिस्टम है इनमें इसी टाइप लगभग यही यूज़ होता है, मेनली अधिकतर में हो जाता है, सब में नहीं। तो इसमें ये अगर आप इसके बारे में पढ़ना चाहें तो E L F executable linkable format है, इसको आप इंटरनेट पर पढ़ सकते हैं। आज के लिए इतना ही। अगली वीडियो में मैं आपको सारी एक एक करके सारे स्टेप्स बताऊंगा जो आपको असेंबली प्रोग्रामिंग करने के लिए ज़रूरी हैं और reverseengineering के लिए भी ज़रूरी होता है reverseengineering. तब तक के लिए गुड बाय।